अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जनाब हम सब भी खैरियत से हैं और आज है मंडे और मंडे वाले दिन घर में बहुत काम होता है क्योंकि वीकेंड के बाद जब बच्चे स्कूल जाते हैं ना और वीकेंड पर खुद भी काम तो होता रहता है लेकिन इंसान रिलैक्स होता है। तो बस आज जनाब खाने में जो मैं बनाने लगी हूँ ना वो मैं चिकन और चने बना रही हूँ और आज थोड़े से ना रमज़ान की तैयारी भी करेंगे। तो आज जो मैं बना रही हूँ ना वो बना रही हूँ कचौरियाँ, क्योंकि हम लोग बहुत शौक से खाते हैं कचौरियाँ, हमारी सेहत।
चलिए जनाब पहले जल्दी से बना लेते हैं खाना और फिर बाद में तसल्ली से बनाएंगे कचौरियाँ। तो बस यहाँ पर मैंने ऑयल लिया और उसके अंदर प्याज डाल दिया। जैसे ही प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हुआ तो उसके अंदर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला और फिर उसके बाद मैंने इसमें डाल दिए थे फ्रीज़ किए हुए टमाटर जिसका मैंने पेस्ट बना के रखा हुआ था। और फिर उसके बाद तो इसमें चला गया चिकन और चिकन को आपने इतना अच्छा भुनना है कि चिकन अलहदा हो जाए, <laughs> जैसे अभी हो गया, पहले जुड़ा हुआ था अब कैसे अलहदा अलहदा हो गया है। और इसके बाद अब जाएंगे इसमें कुछ मसाले, इसमें जाएगा नमक, सुरख मिर्च, सूखा धनिया, ज़ीरा, हल्दी, काली मिर्चें पीसी हुई और काले मिर्चें पीसी हुई गई हैं और इसमें गरम मसाला जाएगा, चिकन पाउडर जाएगा और इसमें पीसी हुई दड़ा मिर्च जाएगी। जब ये सब मसाले चले जाएंगे तो फिर हमने दोबारा से चिकन की अच्छी सी भुनाई करनी है कि हमारा ऑयल सेपरेट हो जाए और मसाला जो है ना वो अलग हो जाए। फिर इसमें हम डाल देंगे पानी और इसको ढक के रख देंगे कि हमारा चिकन जो है ना कुक हो जाए। 80% जैसे ही हमारा चिकन कुक हुआ तो उसके बाद मैंने इसमें डाल दिए उबले हुए सफ़ेद चने जो मैंने पहले से फ्रीज़ करके रखे हुए थे और इन चनों में ही इसका साथ पानी भी था, तो मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला था और तकरीबन 10-15 मिनट में चिकन और जो चने हैं ना ये कुक हो गए थे। और फिर एंड में मैंने इसके ऊपर हरा धनिया डाल दिया और बस इस वक्त जनाब हमारा खाना बन के तैयार है। और मैंने साथ बना लिए थे वाइट राइस। और आप लोगों ने मुझे बताना है कि चनों के साथ कौन कौन है जो वाइट राइस खाता है। और बस हम मैं तो खाती हूँ <laughs> और किसी का मुझे पता नहीं, लेकिन मुझे अच्छे लगते हैं चनों के साथ वाइट राइस। तो बस जनाब इस वक्त दोपहर का खाना खाया जा रहा है और बच्चों ने अब चले जाना है ट्यूशन और फिर मैं तसल्ली से जो हूँ ना दोबारा से किचन में आ जाऊँगी। तो जनाब यहाँ पर मैं दोबारा से किचन में आ गई हूँ और मैं कचौरियाँ बनाने की तैयारी करने लगी हूँ। तो बस यहाँ पर मैंने पैन में लिया है ऑयल और ऑयल में मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है और यहाँ पर मैंने ले लिया है कीमा और लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ कीमे को मैं अच्छा सा भूनूंगी और जैसे ही कीमे का कलर चेंज हो जाएगा और वो पानी छोड़ देगा तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी मटर और मटर की भुनाई करूँगी। और फिर इसको जो नाप आ, मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के ना इसको ढक के रख दूँगी ताकि कीमा और जो मटर है ना वो गल जाए। और यहाँ पर एक अफसोसनाक ख़बर ये है कि यहाँ से एक क्लिप उड़ गया है जिसमें मैंने नमक, सुरख मिर्च, सूखा धनिया, ज़ीरा और इसके अंदर डाला था चाट मसाला डाला था और काली मिर्चें डाली थी कीमे मटर के अंदर। और फिर उसके बाद मैंने इसके अंदर बंद गोभी, गाजरें और शिमला मिर्च डाल दी। और ये जो आपने देखा था ना जो मैंने क्यूब पकड़ा हुआ था ये था लीमू का जूस का क्यूब वो मैंने इसमें डाल दिया। और फिर बाद में मैंने कच्चा प्याज जो है ना वो इसमें डाल दिया, क्यूब्स में कटा हुआ था। तो बस ये जनाब हमारी फिलिंग तैयार है और वो प्याज डालने के बाद आपने एक से दो मिनट कुक करना है। चलिए अब यहाँ पर हम कचौरियों की तैयारी करते हैं और यहाँ पे मैंने तीन कप मैदा ले लिया और इसमें मैंने नमक और अजवाइन डाल दी है और तीन चम्मच मैंने इसमें घी डाला है। घी ही घी ही डालना है, ऑयल नहीं डालना। अब मैदे को और घी को हम इतना अच्छा आपस में मिक्स करेंगे कि हम मुट्ठी बंद करें तो ये आपस में इस तरह जुड़े हुए हों। तो फिर आप समझेगा कि आपके अब जो है ना मैदे को गूंदने का टाइम आ गया है। तो अब हम इसको जो है ना नॉर्मल जो पानी है ना उससे गूंदना है, ना ज़्यादा गर्म हो ना ही ठंडा हो, जो नॉर्मल पानी है ना उससे आपने गूंदना और बहुत अच्छा गूंदना है। और फिर गूंदने के बाद जो है ना अब इसको मैं इसके ऊपर ऑयल लगा रही हूँ। यहाँ पर ऑयल लगाना है, घी नहीं लगाना और इसको हम रेस्ट के लिए रख देंगे। और जनाब ये है घी घी जिसको मैंने मेल्ट कर लिया था और उसके बाद उसके अंदर मैंने तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर के डाल के इसको अच्छा सा मिक्स करके इसको मैंने फ्रीज़र में रख दिया है। पाँच सात मिनट इसको आपने फ्रीज़र में रखना है। और यहाँ पर दोबारा से हम आटे को अपना ले लेंगे और दोबारा से इसको मैं जो हूँ ना अच्छा सा गूंदूंगी कि हमारा जो आटा है ना बहुत सॉफ्ट हो जाए। और इसको गूंदते गूंदते मैंने इस तरह गोल शेप में कर लिया है और यहाँ पर मैं इसको कट कर रही हूँ पेड़ों के लिए। और यहाँ पर तकरीबन जो है ना छः पेड़े बन गए थे और मैं एक पेड़े के तीन कचौरियाँ बनाऊँगी। और सारे पेड़ों को मैंने यूँ पेड़े बना के इसके ऊपर जो है ना ऑयल लगाया। यहाँ पर भी मैं इसके ऊपर ऑयल लगा के इसको अब ढक के रख दूँगी। और फिर मैं एक पेड़ा पकड़ूँगी और उसको मैं बेल लूँगी, जैसे हम बड़ी सारी रोटी बेलते हैं। और फिर उसके ऊपर जो हमने मिक्सचर बना के रखा था ना घी का और कॉर्नफ्लोर का, इसके ऊपर वो सारा लगा के अब मैंने यहाँ पर मेरा एक और क्लिप <laughs> उड़ गया है, मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है यहाँ पर। अब इसको हमने बिल्कुल ना ये देखें, जैसा हम स्क्वायर पराठा बनाते हैं ना, जो हम शेप देते हैं ना स्क्वायर पराठा बनाने की, उसी तरह मैंने पराठा बना लिया था। और बस उसके अंदर वही लगाया था ऑयल घी और जो मिक्सचर बनाया था ना मैंने कॉर्नफ्लावर का, वो लगा के यूँ स्क्वायर पराठे की शेप का पेड़ा बना लिया था। और इसको मैं हाथों से बेलने की मदद से इसको मैं लंबा कर रही हूँ। और फिर इसको यूँ मैंने इस तरह आराम आराम से गोल गोल फोल्ड करता जाना है। ये गोल गोल जो मैं फोल्ड कर रही हूँ ना, यहाँ यहाँ पर मैं कचौरियों की पत बना रही हूँ, यानी लेयर्स तैयार कर रही हूँ। और ये kachori आपने बस इसी तरह आपने गोल गोल करके लंबा इसको कर लेना है और यहाँ पर हम दोबारा से इसको कट करेंगे। ये एक हो गया और फिर आगे ये दूसरा, यानी हमारे एक इसके तीन पेड़े बन गए। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखें, ये लेयर्स इस तरह इसकी बनी है। और फिर यहाँ पर हम इसको दोबारा से पेड़े की शेप दे लेंगे और फिर इसको मैं दोबारा से ढक के रख दूँगी। और यहाँ पर एक पेड़ा मैंने यहाँ पर सारे जो थे ना वो बना के रख लिए थे। अब एक पेड़ा मैंने निकाला और इसको कभी हाथ की मदद से, कभी बेलने की मदद से, नरम नरम हाथों से अपने ये सारा काम करना है कि जो हमारी कचौरियों की लेयर्स है ना वो ख़त्म ना हो, वो उसी तरह बने। तो बस यहाँ पर भी जनाब आगे हमारा <laughs> एक क्लिप फिर से गायब हो जाएगा।
बहुत अफसोस हुआ था, बहुत अफसोस हुआ था जब मैंने देखा कि मेरे इतने क्लिप्स गायब हो गए इतनी मेहनत के बाद। अच्छा, यहाँ पर मैंने फिलिंग रख ली और यहाँ पर जो फिलिंग रखी थी ना तो उसको हमने उसको सील करना है, बंद करना है, तो वो क्लिप एक गायब था, उसको आपने चारों किनारों से पकड़ के आपस में बंद कर देना और फिर उसके बाद फिर चारों किनारों से पकड़ के आपस में बंद कर देना है। और जनाब यहाँ पर सारे मैंने जो थे ना बेल के उसके ऊपर फीलिंग्स रख ली थी और फिर मैंने सबको आपस में ना बंद कर लिया था।
अब सारी कचौरियाँ बन के तैयार हो गई है और सारा दिन लग गया इन कचौरियों को बनाने में और इस वक्त थकावट भी बहुत ज़्यादा हो गई हुई है। और अब मैं इस वक्त मैं आपको ना इनको जब फ्राई करके भी दिखाती हूँ कि जनाब हमारी कचौरियाँ किस तरह की बनी है और साथ आपको इनको फ्रीज करने का तरीका भी बताती हूँ।
पहले कचौरियों को फ्राई करने का तरीका बताती हूँ कि जनाब जैसे ही पैन में ऑयल डालना है और आग चलानी है, उसी तरह हमने इसको ठंडे ही ऑयल में कचौरियों को डाल देना है और फिर इसको हिलाना नहीं है और बहुत हल्की आंच रखनी है, इतनी हल्की आंच रखनी है। और कचौरियों को जैसे ही पैंदे से उठ के ऊपर ऑयल में तैरने लग जाए फिर आपने इसकी साइड चेंज करनी है। और फिर जनाब देखें अब बिल्कुल ऊपर आ गई थी तो फिर अब मैंने इसकी साइड चेंज कर रही हूँ। और ये कम से कम जो है ना 10 से 12 मिनट लगते हैं कचौरियों को फ्राई होने, बिल्कुल हल्की आंच में फ्राई होती हैं। और तो जनाब इधर देखें इसकी कैसे लेयर्स खुल गई हैं, बहुत क्रिस्पी बहुत मज़ेदार कचौरियाँ बनी थी। आ, लेकिन थोड़ा सा दुख था कि जनाब इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की है, लेकिन मेरी कुछ लापरवाही की वजह से कुछ क्लिप्स थे जो ना वो बीच में से डिलीट हो गए। लेकिन बहुत ज़बरदस्त कचौरियाँ बनी थी और बहुत खस्ता कचौरियाँ बनी थी। और अब मैं आगे आपको ना इसको फ्रीज़ करने का भी तरीका बताती हूँ, जिस तरीके से मैंने फ्रीज़ की है इस तरीके से बहुत अच्छी है जो है ना kachori फ्रीज़ होती है। बस नॉर्मल ऑयल जब आपका गर्म हो, ज़्यादा नहीं देखें, जैसे ही हमने इसमें kachori डाली है उसमें हल्के से बबल्स बने, इस तरह के आप जब बने और वो मिनी पेंडे से ऊपर आ जाए तो तब आपने इसमें जनाब इसकी साइड चेंज करनी है। और फिर बस जैसे ही बस इतने हल्का सा गोल्डन कलर आए तब आपने निकाल लेना है।
ये देखिए मैंने 40 परसेंट जो है ना कचौरियों को जो है ना फ्राई कर लिया है। अब इसको मैं ठंडा करती हूँ, जैसे ही ये रूम टेम्परेचर पर आ जाएगी तो फिर इसको मैं जिप लॉक बैग में डाल के ना फ्रीज़र में रख दूँगी। अच्छा, फ्राई करने का मकसद ये है कि देखें इसकी लेयर खुल गई है। अब जब हम इसको दोबारा फ्राई करेंगे ना तो ये लेयर्स इसकी ख़राब नहीं होंगी। और जब आपने इसको फ्राई करना है तो आपने 15-20 मिनट पहले फ्रीज़र से निकाल के रख देना है और फिर इसको फ्राई करना है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। दें मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।